मेरी इस MacBook Air में सिर्फ दो Type-C port है यहाँ पर और आजकल के जो Windows के laptop आते हैं उसमें भी limited ports होते हैं और ज्यादातर लैप्टॉप्स में single HDMI port हमें देखने को मिलता है पर अगर आपको अपने laptop या PC से multiple accessories को connect करना है multiple screens भी चाहिए तो यह जो product है काफी आपके काम आसकता है इसके अंदर काफी कुछ है इस product का use करने पर क्या कोई quality में compromise वगेरा होता है या फिर नहीं चलो testing करके देखते हैं इसकी तो यह है box Le Moral के 6-in-1 USB-C hub का जिसका model number है TC73 Plus और यहाँ पर आप लोगों को अलग-अलग variant मिलते है 6-in-1, 8-in-1, 10-in-1 आपको इसकी links जो है description में मिल जाएगी जहाँ पर आप लोगों चेक कर सकते हो अपनी requirement के हिसाप से order कर सकते हो और इसकी मैंने unboxing कर दिया है अंदर user manual भी हमको मिलता है और यह जो है यहाँ पर रखा हुआ USB hub जो की dark grey color में और touch and feel की बात करें तो काफी premium लग रहा है यहाँ पर और इसकी cable भी आप देख सकते हो काफी थिक है काफी अच्छी quality की cable है यहाँ पर एक side में आपको 3 USB port मिल जाते हैं यहाँ पर देखिए यह तीनों के तीनों USB 3.0 है तो काफी अच्छी speed आपको मिलने वाली है दूसरी side में आपको HDMI 4K 30Hz वाला मिल जाता है port और power वाला port मिल जाता है इसको अगर आपको laptop को charge वगरा करना है तो इससे हो जाएगा और नीचे की side में एक और आपको HDMI port मिल जाता है 1080p वाला और इसके type C की मिदद से आप इसको PC, laptop, smartphone, tablet कहीं पर भी connect कर सकते हो तो अब जो है इसके सभी port से कुछ connect करकर के हम इसकी testing कर लेते हैं तो वीडियो पसंदार हो तो वीडियो को like जरूर से कर दीजिए और चैनल को subscribe जरूर से कर दीजिए दोस्तों मैं ऐसी ही टेक वीडियो लाता रहता हूं पूरी information से भरी हुई चलिए इससे अब एक hard disk connect करते हैं तो directly plug and play की तरह ये काम कर रहा है कोई भी user manual लगे रहा कि जरत नहीं पड़ी यहाँ पर अब मैं एक WD की hard disk connect करता हूं इसके कोई भी एक port में और हम लोग देख लेते हैं कैसे speed वगेरा में मिलती है तो यहाँ पर मैं एक 4GB से बड़ी file जो है copy paste करता हूं यहाँ पर देखें connected है और आराम से 100 Mbps से ज़्यादा की speed में जो है ये आपको दिख रहा होगा USB 3.0 की वेजे से एक दम फटा फट जो है files copy paste आप कर सकते हो कुछ seconds के अंदर जो यह complete हो जाएगा चार्ज इबी का file और वापस से मैं इसके अंदर करता हूं paste अपनी hard drive में और देखिए कुछ इस तरह से speed आपको मिल जाएगी बड़िया और यहाँ पर मेरा laptop चार्ज भी हो रहा है देखिए power on है और यह चार्ज हो रहा है इसके power वाले plug से type C जो plug हमें मिलता है वहाँ से आराम से आप अपने laptop को चार्ज भी कर सकते हो साथ में accessories को connect भी कर सकते हो अलग-अलग तो भाई अब HDMI port भी चेक कर लेते हैं Samsung का monitor मैंने रखा यहाँ पर MacBook के साथ हम इसको connect करके देखेंगे यहाँ पर यह रहा HDMI cable मेरे पास और 4K वाले में मैं लगा देता हूँ जरा इसको और दूसरी side इसकी मैंने लगा दी अपने monitor पे और यह on हो गया है monitor HDMI 1 लिखा हुआ आ गया है और यह देखिए MacBook की screen हमें मिल जाती है दूसरी screen अपने इसके उपर मिल जाती है और अब जो है यहाँ पर देखिए settings में एक तो है built-in display और एक है S19 A33X यहाँ जो की Samsung की और इसको यहाँ से मैं arrange कर सकता हूँ उपर नीचे जहाँ भी मुझे लगाना है तो इसको मैं उपर लगा देता हूँ center में एक दम यह देखिए settings में आप आराम से कर सकते हो अपने MacBook की जो भी system settings होती है वहाँ पर और इसको मैं उपर लगा दूँगा क्योंकि सिंगल डिस्प्ले है और अब जो है देखिए कितना बढ़िया तरीके से मैं mouse को जैसे ही उपर करूँगा cursor को एक डिस्प्ले में से दूसरे डिस्प्ले में देखिए कुछ इस तरह से आप use कर सकते हो दो डिस्प्ले और multiple डिस्प्ले आप connect कर सकते हो क्योंकि दो HDMI का support आपको इसमें मिल जाता है तो यह जो है बहुत ही perfectly और बहुत ही smoothly काम कर रहा है यहाँ पर और अगर आपकी डिस्प्ले 4K है यहाँ पर Samsung वाली जो मेरे पास हो तो 4K नहीं है आप कर सकते हो smartphone, tablet, किसी से भी, TV से भी तो यहाँ पर देखिए Samsung S23 Ultra से मैं इसको connect करता हूँ Samsung desk हमें मिलता है Dex जो होता है यहाँ पर देखिए मैंने connect कर दिया है monitor को और यहाँ पर जैसे ही मैं start दबाऊंगा तो भाई साब अब मैं phone को भी PC में convert कर दिया है मैंने और यहाँ पर आराम से मैं देखिए phone में ही वो अपना जो mouse cursor होता है वो control होगा phone से ही आपके और काफी बढ़िया लगता है यह भी काफी अच्छा feature है ऐसे Samsung और ऐसे connector की मदद से आप HDMI की मदद से use कर सकते हो यह तो नहीं पड़ी Windows 10 के उपर यह support करता है और Macbook अगराम यह support करता है तो overall आपको कैसा लगा नीचे comment section में बताईए और कोई question हो इसके बार में तो भी comment जरूर से कर दीजिगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर से like कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए जिनको भी ऐसे connector की या hub की जरूरत है चैनल पे नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए साथ में बेल आइकन दबा दीजिए दोस्तों मेरा नाम है तरून यह है gadget masala जैसी क्रिशना